हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी आज के इस वीडियो में आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ बाजू का बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन, जो कि सिंगल कट वाला हमारा बाजू बनेगा। तो देखिए, अपने माप के हिसाब से मैंने कटिंग कर ली है। रेडी लंबाई हमें नौ इंच लेना था तो हम दस इंच में इसे लिए हैं और नौ इंच में डबल करके इसकी चौड़ाई फोल्ड किए हैं और तीन इंच पर बाजू को डाउन किए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको कटिंग कर लेनी है और पहले हम बाजू को रेडी करेंगे। तो जो हमारा साड़ी वाला पीस है उसके ऊपर रखेंगे अस्तर वाले पीस को और एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए सीधे साइड से इसे ज्वाइंट करेंगे और उल्टे साइड फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अस्तर बाहर के साइड करते हुए एक रफी स्टिच लगाएँगे उसके ऊपर। तो ये जो सिलाई हमारी चल रही है अस्तर के ऊपर चलनी चाहिए। तो देखिए इस तरह से अब हम अस्तर को अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और किनारे पे सिलाई लगा करके अस्तर को मेन कपड़े से ज्वाइन कर लेंगे। तो देखिए पूरे किनारे को इस तरह से आपको स्टिच कर लेना है, बिल्कुल कॉर्नर पे सिलाई लगा करके। तो फ्रेंड्स देखिए हम बाजू को स्टिच कर लिए हैं और बाकी जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है अस्तर के बाद बाहर के साइड उसे कट करके फिनिशिंग कर लेंगे। तो चारों तरफ का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसे हम कट कर दिए हैं। बाजू हमारा रेडी हो चुका है। अब इसे हम देखिए इस तरह से मार्क करेंगे। तो देखिए ऊपर की साइड से साढ़े साढ़े तीन इंच लेंगे और नीचे की साइड से भी हम साढ़े तीन इंच लेंगे, यानी बिल्कुल सेंटर में हमारा डिज़ाइन बनेगा। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स साढ़े तीन इंच हमारा बच रहा है। तो यहाँ पे देखिए हम बुकरम लिए हैं। तो जितना लंबा आपका आपको डिज़ाइन बनाना है उतना लंबाई चौड़ाई में लेना है आपको। और इस तरह से रखेंगे और जो बीच का एरिया साढ़े तीन इंच बच रहा है उसका देखिए इस तरह से मार्किंग कर लेंगे। और मार्किंग करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स साढ़े तीन इंच जो हमारा बच रहा है उसका सेंटर मार्किंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स साढ़े तीन इंच लंबी डिज़ाइन बनेगी। तो देखिए इसे डबल करके सेंटर मार्किंग कर लेंगे इस तरह से, ताकि डिज़ाइन में राउंड देने में हमें आसानी हो। और एक इंच में देखिए एक पॉइंट कम हम यहाँ पे इसकी चौड़ाई ले रहे हैं। आपको अगर ज़्यादा चौड़ा पहनना है तो इससे बढ़ा भी सकते हैं। तो मुझे सिंपल ही कट डालना था। और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स राउंड शेप इसमें दे देंगे और अब इसे हम कट कर लेंगे।
तो देखिए इस तरह से कट करने के बाद से बाहर की साइड आधा इंच छोड़ते हुए बाकी ये जो भी एक्स्ट्रा है उसको भी कट कर लेंगे। और आप देख तो फ्रेंड्स देखिए अब हम अस्तर वाले पीस पे रखेंगे इसे और सिलाई लगा करके इसे ज्वाइंट कर लेंगे। आप चाहें तो प्रेस से भी इसे इस पर पेस्ट कर सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल कॉर्नर पे सिलाई लगाते हुए इसे हम फिक्स कर लेंगे। और बाहर की साइड देखिए जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से कट करने के बाद से देखिए बिल्कुल सेंटर मार्किंग करेंगे बाजू का भी, ताकि हमारा डिज़ाइन जो है बिल्कुल बीचों बीच में ज्वाइंट हो और डिज़ाइन का तो सेंटर हमें दिख ही रहा है। और इस तरह से देखिए सबसे पहले हम बिल्कुल बीचों बीच में सिलाई लगा देंगे जो कच्ची सिलाई होगी, ताकि हमारा डिज़ाइन वाला जो पीस है इधर उधर खिसके ना। और अब हम बिल्कुल जिस तरह से हमारा बुकरम की कटिंग हुई है उसी तरह हमें सिलाई लगाना है। और ध्यान रहे कि ये जो सिलाई है बुकरम के ऊपर नहीं चढ़नी चाहिए। सिंपली आपको जिस तरह से बाजू का जो डिज़ाइन का कटिंग हुआ है सेम उसी पर सिलाई लगा लेनी है। और देखिए अब फ्रेंड्स क्या करना है आपको, जो बिल, बिल्कुल सेंटर में एक छोटा सा कट लगा देना है ताकि जो अंदर का कपड़ा है उसे हम आसानी से कट करके निकाल लें। तो देखिए सिलाई के बाद आपको एक चाप कपड़ा छोड़ देना है, उसके बाद से ही कपड़े को कट करना है। देखिए फ्रेंड्स पूरे ही राउंड में हम छोटा छोटा कट लगा देंगे और जहाँ पे भी हमारा कोना आ रहा है वहाँ भी हम कट लगा देंगे ताकि हमारा डिज़ाइन अच्छे से उभर के आए। अब इसे हम रॉन्ग साइड फोल्ड कर लेंगे, देखिए इस तरह से। और आप देख सकते हैं कि सेफ हमारा आ गया है। और अब हम एक चाप की दूरी पे एक सिलाई लगा लेंगे ताकि हमारा डिज़ाइन उल्टे साइड अच्छे से फिक्स हो जाए। तो अगर एक चाप की दूरी पर आप सिलाई लगाते हैं तो जो अंदर का डिज़ाइन है वो भी पलटने का चांस नहीं रहता है। और इस तरह से आप देख सकते हैं फाइनल लुक की। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे कि मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब।